Hello guys, welcome to SONY ONLINE CLASSES. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे भारतीय मानव विज्ञान के क्षेत्र में AC ROY मीन शरत चंद्र राय, इनका क्या क्या कंट्रीब्यूशन था। AC ROY जिनका पूरा नाम शरत चंद्र राय था, इनका जन्म फोर्थ नवंबर 1871 ईस्वी में पूर्व बंगाल में हुआ था एंड इनका डेथ जो है 1942 में हुआ था। ग्रेजुएशन इन्होंने 1892 में किया था कलकत्ता से, स्कॉटिश चर्च कॉलेज से एंड पीजी इन्होंने 1894 में कंप्लीट किया था इसी कॉलेज से। इन्होंने रिपन कॉलेज कोलकाता से विधि शास्त्र की उपाधि भी 1895 में इन्होंने प्राप्त किया था। इन्होंने कुछ वर्ष तक मैमन सिंह उच्च विद्यालय में प्रधानाध्यापक के रूप में कार्य किया। इन्होंने जीएल मिशन उच्च विद्यालय रांची में भी प्राचार्य के रूप में योगदान दिया है। जनजातियों के संपर्क में आने के बाद इन्होंने शिक्षण कार्य का परित्याग किया और अधिवक्ता के रूप में कार्य करने का निर्णय लिया। 1898 में आप अधिवक्ता के रूप में काम करने रांची आए। यहाँ शीघ्र ही आपकी पहचान एक सफल अधिवक्ता के रूप में बनी। ये न्यायिक आयोग की ओर से एक अधिवक्ता के रूप में छोटा नागपुर से सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में जाया करते थे तथा यहाँ की आदिवासियों को समीप से देखा करते थे। ये मुंडा और अन्य आदिवासियों के शोषण और उत्पीड़न पर सरकार की उपेक्षापूर्ण रवैये से काफ़ी दुखी हुए। उन्होंने पाया कि आदिवासियों की समस्याओं का निदान न्यायालय द्वारा नहीं हो रहा है, क्योंकि संबंधित वकीलों को आदिवासी संस्कृति, रीति रिवाज तथा परंपरागत कानूनों की जानकारी बिल्कुल नहीं थी। उन्हें जनजातियों के प्रति लगाव और सहानुभूति भी नहीं थी। उन्होंने जनजातीय भाषा सीखने तथा जनजातीय संस्कृति को लिपिबद्ध करने की प्रतिज्ञा की। इस प्रतिज्ञा को सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए इन्होंने अपने आदिवासी वकीलों से और घनिष्ठ रूप से जुड़ गए। उनके साथ उनके गांव का भ्रमण किया, गांव गए वहाँ पे एंड उनकी भौतिक संस्कृतियों, रीति रिवाजों, पर्व त्योहारों, भाषा इत्यादि के संबंध में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त की। इन्होंने उन सभी सूचनाओं को मोनोग्राफ के रूप में लिखित रूप प्रदान किया। भारतीय मानव जाति के प्रति इनकी अनुसंधान भावना एवं समर्पण को देखते हुए इन्हें उड़ीसा और बिहार शोध समाज का महासचिव बनाया गया। इस समाज की स्थापना कब हुई थी? 1915 में हुई थी। इस समाज के मानव शास्त्र तथा लोक साहित्य शाखा का प्रधान इन्हें ही बनाया गया था। इनका चयन 1921 से 1937 के बीच कई बार बिहार विधान परिषद के सदस्य के रूप में हुआ था। मानवशास्त्रीय अध्ययन में गहन अभिरुचि के कारण इन्होंने वकालत की पेशा का परित्याग 1933 ईस्वी में कर दिया। इसके पश्चात इन्होंने अपनी मृत्यु तक मानवशास्त्र की सेवा करते रहे।
इन्हें बहुत सारा पुरस्कार और पदक भी मिला था, जैसे AC ROY कई प्रकार के पदक एवं पुरस्कार के विजेता थे। 1913 में इन्हें सामाजिक सेवा के उपलक्ष्य में केसरी हिंद रजत पदक प्रदान किया गया था। 1920 में इनका चयन लंदन लोक साहित्य समाज के सदस्य के रूप में किया गया था। इसी वर्ष इन्हें अखिल भारतीय विज्ञान कांग्रेस के मानव शास्त्र एवं पुरातत्व शास्त्र शाखा का अध्यक्ष बनाया गया था। अखिल भारतीय विज्ञान कांग्रेस की ओर से इनके सम्मान में अभिनंदन ग्रंथ तैयार किया गया था, जिसका शीर्षक एसेस इन एंथ्रोपोलॉजी था। इसका प्रकाशन इनकी मृत्यु के एक सप्ताह बाद हुआ था। इनका स्वर्गवास थर्टी अप्रैल 1942 को गुरु पूर्णिमा के दिन हो गया। शरद चंद्र राय के बहुत सारे योगदान हैं, जैसे जनजातीय अध्ययन में योगदान, शारीरिक मानव शास्त्र में योगदान, प्रागैतिहासिक पुरातत्व शास्त्र में योगदान, लोक साहित्य अध्ययन में योगदान, व्यवहारिक मानव शास्त्र में योगदान। इसे बहुत सारे इनके कंट्रीब्यूशन थे। फर्स्ट जो कंट्रीब्यूशन है जनजातीय अध्ययन में योगदान, क्योंकि वो आदिवासियों से काफ़ी घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए थे, तो उन्होंने ट्राइब्स के ऊपर बहुत ही ज़्यादा रिसर्च किया, बहुत ही ज़्यादा उनका कंट्रीब्यूशन है उनके फील्ड में। जनजातीय अध्ययन में उनका प्रमुख जो योगदान रहा है, शरद चंद्र राय ने सबसे पहले छोटा नागपुर की जनजातियों के ऊपर कुछ शोध पत्रों का प्रकाशन किया, जैसे Asiatic Society of Bengal, Bihar and Orissa शोध समाज तथा मैन इन इंडिया नामक पत्रिका में किया था। इसके बाद इन्होंने छोटा नागपुर की जनजाति मुंडा के ऐतिहासिक पुनर्निर्माण और सांस्कृतिक पुनर्निर्माण के लिए मुंडा मुवक्किलों का साक्षात्कार लिया, उनके ग्रामों का भ्रमण किया और इस जनजाति से संबंधित अनेक पुस्तकों का अध्ययन किया। मुंडा जनजाति के ऊपर प्रकाशित उनके मोनोग्राफ का शीर्षक मुंडा एंड their country, जो कि 1912 में पब्लिश हुआ था। उन्होंने मुंडा जनजाति के ऐतिहासिक पुनर्निर्माण वैदिक काल से लेकर आधुनिक काल तक किया है। मानव जाति वर्णन शास्त्र के अंतर्गत उन्होंने मुंडा के रूप, रंग, वस्त्र, आभूषण, भाषा, लोक साहित्य, सामाजिक संगठन, धर्म, पर्व, त्योहार, विश्वास एवं पारंपरिक रीति रिवाजों एवं कानूनों का विवरण प्रस्तुत किया है। जनजातीय अध्ययन में दूसरा उदाहरण यानी एग्जाम्पल उरांव जनजाति के ऊपर उरांव ऑफ छोटा नागपुर, जो कि 1915 में ये प्रकाशित हुआ था। इन्होंने छोटा नागपुर की लघु जनजाति को भी अपने अध्ययन में शामिल किया। इनकी पुस्तक द बिरहोर 1925 में पब्लिश हुई थी। इस संबंध में उत्कृष्ट नमूना प्रस्तुत करता है। इन्होंने इस अध्ययन में एक बुद्धिमान बिरहोर से हर संभव सहायता प्राप्त की थी। इस पुस्तक में इन्होंने दो प्रकार की बिरहोर जनजाति का उल्लेख किया है कि टू टाइप्स के बिरहोर होते हैं, एक उथलू बिरहोर होता है एंड दूसरा जगी बिरहोर होता है।
उथले बिरहोर ये टंडा में रहते हैं और घूम घूम कर वन उपजों का संकलन करते हैं। जो भी वन उपज होता है ना, उसको कलेक्ट करते हैं और उसी से अपना जीवन निर्वाह करते हैं और उनका स्थायी जो निवास है वो नहीं होता। तो जगती बिरहोर है, इनका निवास स्थान स्थायी होता है, वे गांव में रहकर कृषि का काम करते हैं। 1928 में उनकी जो बुक पब्लिश हुई थी Oraon religion and custom, and 1935 में उनकी बुक हुई थी publish Hill Bhuiyan of Orissa. Next 1937 में पब्लिश हुई थी इनकी छठी और अंतिम बुक, उसका नाम था द खरिया। इन्होंने खरिया जनजाति की शारीरिक, आर्थिक, धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक विशेषताओं की चर्चा विस्तारपूर्वक की है। जब आप द खरिया इनकी बुक पढ़ेंगे तो उसमें आपका खरिया जनजाति की ऑल टाइप्स ऑफ स्टडीज़ मिलेंगी, जैसे उनका physical structure, physical, economical, religious, social, political features, characteristics क्या क्या है, तो आपको डेप्थ में आपको ये नॉलेज आपको ये बुक पढ़ने से मिलेगी। नेक्स्ट जो उनका कंट्रीब्यूशन था शारीरिक मानव शास्त्र में योगदान। इनके अनुसार शारीरिक मानव शास्त्र के अंतर्गत मानव का प्रकृति में स्थान, मानव विकास, मानव की प्राचीनता, मानव जीवाश्म, मानव का प्रथम गृह, प्रजातीय प्रवसन, प्रजातीय वर्गीकरण का अध्ययन किया जाना चाहिए। नेक्स्ट जो इसका कंट्रीब्यूशन है इनका प्रागैतिहासिक पुरातत्व शास्त्र में योगदान। सर्वप्रथम 1914 में इन्होंने अपने एक मुवक्किल के माध्यम से एक त्रिभुजाकार पाषाण कुल्हाड़ी प्राप्त की थी। उसके बाद उन्होंने पाषाण अस्त्रों का संकलन आरंभ किया। इन्होंने 40 स्थानों का उल्लेख किया है जहां से इन्हें पाषाण अस्त्र मिले थे, यानी कि जो प्रिमिटिव एज के जो टूल्स है वो मिले थे। प्रागैतिहासिक तत्वशास्त्र में इनका योगदान असुर स्थल की खुदाई है। इन्होंने विभिन्न असुर ग्रामों का भ्रमण किया और फिर वहाँ भ्रमण करके प्राचीन ईंटें, भवन, ईंट वाले बने हुए भवन, पाषाण मूर्ति, चबूतरा, मंदिर, खंभा, तालाब, मिट्टी, तांबा, कांसा और लोहा के उपकरण और बर्तन का अध्ययन किया, जिनका निर्माण असुरों द्वारा किया गया था। नेक्स्ट जो इनका कंट्रीब्यूशन है लोक साहित्य के अध्ययन में योगदान। इन्होंने जनजातियों के ऊपर लिखे गए अपने मोनोग्राफों में गीत, कथा, कहानी, कहावत, पहेली, खेल कूद इत्यादि का संकलन किया, फिर विवरण प्रस्तुत किया कि फोक का जो लिटरेचर है उसमें उनका फोक जो सॉन्ग है वो क्या है, फोक टेल वो क्या है, ये सारी चीज़ें आपको इस बुक में मिलेंगी। नेक्स्ट है व्यवहारिक मानव शास्त्र में भी इनका कंट्रीब्यूशन रहा है। जब सरकार जनजातीय प्रशासन संबंधित समस्याओं का सामना करती थी तब इन्हें सलाह देने के लिए इनवाइट किया जाता था। तो गाइस इस वीडियो में हम देखें कि शरतचंद्र राय का क्या क्या कंट्रीब्यूशन था जनजाति अध्ययन के क्षेत्र में ये, या फिर शारीरिक मानव शास्त्र के क्षेत्र में, या प्रागैतिहासिक मानव शास्त्र, लोक साहित्य, व्यवहारिक मानव शास्त्र, सभी फील्ड में इनका अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन रहा है। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।